दोस्तों, आज की सबसे बड़ी अपडेट भारत के मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपोर्ट सेक्टर से निकलकर आ रही है। पिछले कल अमेरिका के अंदर भारत की एक ऐसी चीज को बैन करने की मांग उठी है जिस फील्ड में अमेरिका भारत का मुकाबला कभी नहीं कर पाएगा। लेकिन हैरानी की बात तो यह है कि भारत पर बैन लगाने के लिए और अपनी नाकामयाबी को छिपाने के लिए अमेरिकन कंपनीज रशिया के नाम का सहारा लेने पर मजबूर हो चुकी है। दरअसल जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि अमेरिका कुछ कोर सेक्टर्स में भारत और दुनिया के बाकी देशों से काफी आगे है, लेकिन कुछ नॉन क्रिटिकल सेक्टर्स में भारत आज भी अमेरिका की मार्केट को डोमिनेट करता है और ये मार्केट है OTR tyres की। OTR tyres को ऑफ द रोड टायर्स भी कहा जाता है। ये टायर्स नॉर्मल कार्स और एसयूवी में यूज होने वाले नॉर्मल टायर्स नहीं होते, बल्कि इनका यूज बड़ी बड़ी क्रेन्स, डंपर्स, रोलर्स और कंस्ट्रक्शन मशीन्स में किया जाता है। भले ही ऐसी मशीनरीज की एक बड़ी सप्लाई चेन यूनाइटेड स्टेट में मौजूद है, लेकिन मशीन्स में लगने वाले टायर्स का एक्सपोर्ट एक काफी बड़ी मात्रा में अभी भी भारत से किया जाता है, जिसकी दो सबसे बड़ी वजह है। पहली वजह यह है कि प्राइस के हिसाब से भारत के टायर्स की क्वालिटी का मुकाबला कर पाना किसी और देश की बस की बात नहीं है, और दूसरा ये कि अमेरिका में OTR tyres की कोई खास इंडस्ट्री भी नहीं है। अमेरिका में OTR tyres को बनाने वाली कुछ ही गिनी चुनी कंपनीज ही मौजूद है और यही कंपनीज भारत के OTR tyres के आगे बेबस हो चुकी है। और जब ये कंपनी सामने से भारत का मुकाबला नहीं कर पा रही तो अब ये अपनी हालात का जिम्मेदार भारत द्वारा रशियन ऑयल के इम्पोर्ट्स को बता रही है। और इसी रीजन को आगे रखते हुए इन कंपनीज ने अपनी सरकार से भारत के टायर्स को बैन करने की रिक्वेस्ट आगे बढ़ा दी है। सबूत के लिए आपकी स्क्रीन पर पीआर न्यूज वायर के एक न्यूज आर्टिकल का स्क्रीनशॉट है, जिसके अकॉर्डिंग अमेरिका की जानी मानी कंपनी यूनाइटेड स्टील वर्कर्स और टाइटन इंटरनेशनल ने अपनी सरकार से रशियन पेट्रोलियम से बने हुए प्रोडक्ट्स के ऊपर बैन लगाने की डिमांड की है, खासकर भारत से इंपोर्ट किए जाने वाले OTR tyres पर। इन दोनों कंपनीज का कहना है कि भारत अपने OTR tyres को बनाने के लिए जिस ब्लैक कार्बन का यूज करता है, उसे बनाने के लिए भारत में बड़े लेवल पर रशियन ऑयल की प्रोसेसिंग की जाती है। रशियन ऑयल भारत के लिए सस्ता होने की वजह से ब्लैक कार्बन भी भारत को सस्ता पड़ता है, इसलिए भारत के टायर्स काफी सस्ते होते हैं। और अमेरिका में crude oil के प्राइस काफी ज्यादा है, जिस वजह से ब्लैक कार्बन इन कंपनीज को महंगे दामों पर मिल रहा है, जिस वजह से इनके टायर्स प्राइस के मामले में भारत के टायर्स का मुकाबला नहीं कर पा रहे। इसके अलावा यूएसडब्ल्यू के एमडी टॉम कॉनवे का कहना है कि साल 2021 के मुकाबले साल 2022 में भारत से इंपोर्ट होने वाले OTR tyres में 38% का इंक्रीमेंट देखने को मिला था और इस साल के एंड तक ये 38 से बढ़कर 45% को भी पार कर जाएगा। और अगर भारत के OTR tyres के इंपोर्ट को नहीं रोका गया तो ये अमेरिका की पूरी OTR इंडस्ट्री को खा जाएगा। टॉम कॉनवे ने सीधा जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन को एक लेटर लिखकर भारत की शिकायत करते हुए और अपनी दलीलों को और मजबूती देने के लिए ये तक कह दिया है कि ऐसा करके भारत ने अमेरिका और वेस्टर्न देशों के प्राइस कैप और सैंक्शंस का भी वॉयलेशन किया है और Russian oil द्वारा बनाए गए OTR tyre जैसे और भी कई थर्ड पार्टी प्रोडक्ट्स को बनाकर अमेरिकन मार्केट में एक्सपोर्ट कर रहा है, जिससे Russia अमेरिकन सैंक्शंस के बावजूद भी इस युद्ध में टिका पड़ा है और ये युद्ध और भी लंबा खिंचता जा रहा है। इसलिए भारत को पनिश करना बहुत ही जरूरी हो गया है और इमीडिएट लेवल पर भारत के OTR tyres को अमेरिकन मार्केट से बैन किया जाना चाहिए। आपको बता दें कि अमेरिका ने अपने लोकल मैन्युफैक्चरर्स को बढ़ावा देने के लिए साल 2017 में भी भारतीय टायर्स के ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी लगाई थी और पांच सालों के बाद ये ड्यूटी साल 2022 में खत्म हो चुकी थी। लेकिन कमाल की बात तो ये है कि इस ड्यूटी के खत्म होने के बाद भी अमेरिका के अंदर कई सारी कंपनीज तो ऐसी थी जो इन पांच सालों के अंदर भी खुद को कॉम्पिटिटिव नहीं बना पाई। इसलिए अब ये कंपनीज फिर से ये चाहती है कि अमेरिका भारत से इंपोर्ट होने वाले टायर्स के ऊपर फिर से इंपोर्ट ड्यूटी को इंक्रीज करे। अमेरिका के बाद जर्मनी, ब्रिटेन और फ्रांस जैसे देश भी Indian tyres के सबसे बड़े कस्टमर्स हैं और इन कंपनियों ने जो अपनी सरकार से रिक्वेस्ट की है उससे ये बात साबित हो चुकी है कि भारत के अंदर इन बड़े बड़े देशों की कंपनी से ज्यादा पोटेंशियल है और अब ये भारत की बढ़ती डेवलपमेंट को देखकर घबरा गए हैं। वैसे आपको क्या लगता है, अमेरिकन कंपनीज ने जो भारत के टायर्स को इंपोर्ट ना करने का Russian oil का जो बहाना बनाया है, क्या ये सही है या फिर नहीं? कमेंट करके जरूर बताना और जाने से पहले ASV Knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।